ठीक है जी, अब एक और प्रोजेक्ट यहाँ पे करते हैं हम। ये ना climate change data forecasting, इसको किया हमने। अब इंपोर्ट करते हैं libraries, import, import libraries, import. अब मैंने कर्नल साहब भी सिलेक्ट करने हैं, pandas as pd, numpy is np, seaborn, and then import plotly, express as px। फिर हमने करना है जनाब import from Prophet, import Prophet and plot उनके import कर लिए। इसके अलावा इसके अंदर बहुत और चीज़ें हैं जो अभी मैंने आपको एक्सप्लोर करके नहीं बताई, because it will take time to understand whatever is there. अब मैं डेटा रीड करता हूँ, डेटा रीड करते हैं। हमारे पास ये ना क्लाइमेट चेंज का डेटे का नाम ये है, मैं इसको एज इट इज कॉपी करता हूँ और मैं यहाँ पे इसे रख लेता हूँ, पेस्ट करता हूँ, ठीक है। डी एफ डॉट ऐड कर लेते हैं, ये हमारे पास डेटा आ गया। It's a big data set, you know that. और मैं इस कॉलम को अपने पास वाई बनाऊंगा, टी डिग्री सेल्सियस, और डेट एंड टाइम को मैं टी एस कर देता हूँ। Rename the columns to be used for Prophet. Rename date time को ds, d degree Celsius को y. Df करते हैं तो ये हमारे पास इस तरीके से आ गया, ds and y दोनों आ गए हमारे पास। Now what we are going to do, implement Prophet model. सबसे पहले model is equal to Prophet, model dot fit हमने df पे कर दिया। फिर हमारा अगला जो काम था वहीं से हम कोड पहले पूरा कॉपी कर लेते हैं और इसको यहाँ पे लगा देंगे। फिर हमारा अगला काम था जी forecast, model dot make future data set, predict forecast and then model forecast dot head भी आप कर सकते हैं, लेकिन मैं इसको प्लॉट डॉट प्लॉटली करूंगा। प्लॉट, लेट्स सी क्या होता है, पता नहीं क्या होना है कि नहीं होना। लेट्स सी, एरर, पहली एरर, लेट्स सी कौन सी एरर है जी। डेट टाइम, टाइम डेट तेरह एक doesn't match the format month date year. समझ आई एरर की? हमें स्प्लिट करना पड़ेगा डी एस को, ठीक है, डी एस को स्प्लिट करना पड़ेगा based on the date time. तो मैं इसका फंक्शन यूज करता हूँ, maybe it will help me out, and it did. Check करो जरा, DFDS to date time, DFDS format date month year. Okay, let's accept this. अगर अभी भी ना चला then we will do something else. ये फायदा है इसका Machine Learning के एल्गोरिथम ये जो इन्होंने अपलोड किए हुए हैं। उसामा भाई ने पहले रन कर लिया जी इसे और खुश भी नजर आ रहे हैं, या वैसे सर हिला रहे हैं कि नहीं मजा नहीं आया, वो कह रहे नहीं मजा आया। <laughs> जो कल हमने पढ़ी थी चीजें विंडोइंग की इधर उधर की, वो तो पानी फिर गया ना फिर आज। नहीं, वो कंटेंट होता है जो आपको सीखना जरूरी है। ये Prophet के पीछे जो चीजें चल रही हैं वो यही है ना। हमने मॉडल नहीं बनाना सीखे कल, हमने मॉडल बनने की थ्योरी सीखी थी कि विंडो होती है, जनरेट होती है, फिर उसके बाद काम होता है। यहाँ पे जो हमारा काम चल रहा है ना वो बेसिकली ये ऑटोमेटिक ऑटोमेटिक काम है। जैसे साइकिट लर्न के अंदर हमने लीनियर रिग्रेशन का मॉडल तो नहीं ना बिल्ड किया, वो ऑटोमेटिकली बन रहा था। So it's taking time. By the way एक और चीज़ बता दूं, अभी अ, मुझे चैट में भी कहा जा रहा था कि गिटहब को पायलट नाइटली जो है ये वी एस कोड ओरिजिनल के अंदर भी आ गया, इनसाइडर के बगैर भी आप यूज़ कर सकते हैं। I know that, लेकिन यहाँ पे इनसाइडर के अंदर ऑलरेडी मैं यूज़ कर रहा हूँ तो आई एम फीलिंग कंफर्टेबल, क्योंकि वहाँ पे मेरे पास अदर एक्सटेंशन जो है ऑलरेडी काम कर रही हैं। और ये डेटा कितना बड़ा है आपको पता है, मिलियंस में है ना, याद है ना? इस वजह से मैं नहीं रोक रहा इसको, इसको चलने देना मैंने, just to have a look के क्या होता है इसका। मीनवाइल आप अपना प्रोजेक्ट बनाते जाएंगे मेरे साथ। चौदह सौ बासठ पे इसने अच्छा खासा टाइम लिया था। अगर मैं यहाँ पे आऊँ, पॉइंट फाइव सेकेंड लिए थे मॉडल रन करने के लिए। ये मिलियंस में डेटा सेट है, so it will take more time. अगर मैं यहाँ पे वापस आऊँ तो यहाँ पे हमने इसको चेक किया था डेटा सेट को, कितना बड़ा डेटा सेट है जी, ये है जी फोर नहीं बयालीस हजार समथिंग थी, forty two thousand five hundred fifty one, not bad. मैंने इसको चलने देना, आई नो कि it will take time but still it's fine. Subset पे भी हम चला सकते हैं, लेकिन वेट, ये ज्यादा था, ये इतने हमारे डेटा पॉइंट्स थे, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, चार लाख बीस हजार पाँच सौ इक्यावन, और फिर हम पैंतीस हजार पे आए थे यूजिंग दिस टेक्निक, जब हमने स्टेप स्टार्ट स्टॉप पे किया था काम। ठीक है, विल सी कि अगर वो जल्दी काम होता है ठीक है, otherwise I will stop this.
मैं इसका आपको लिंक भेज रहा हूँ, Prophet Model है क्या और कब कैसे कहाँ पे बना, ये आप ज़रूर पढ़िएगा। Forecasting एट स्केल है, ठीक है, ये Python और आर दोनों के अंदर मौजूद है और इसकी प्रॉपर एक गाइड भी दी हुई है इन्होंने, और इस पे बाकायदा इनके ट्यूटोरियल्स भी पड़े हुए हैं। देखिए हमारा काम कोडिंग में एफिशिएंट होना नहीं है, हमारा काम है हमारे कस्टमर्स या क्लाइंट को सेटिस्फाई करना कि ये आपकी जनाब Forecasting आएगी। किया कैसे है दैट्स अनदर थिंग। जब तक वो कोड चल रहा है मैं आपको दिखा देता हूँ, ये आपके सामने नजर आ रहा होगा जनाब आपको। ये है जी Prophet की वेबसाइट, गिटहब डॉट आई ओ के ऊपर है। और अगर आप गौर करें कि ये Forecasting प्रोसीजर है implemented in R and Python. It is fast and provides completely automated forecast that can be tuned by hand and data scientists and any, मतलब कोई भी एनालिटिक्स का या data scientist का बंदा, data science का बंदा है, they can tune it. Install कैसे करना है वो यहाँ पे है। अदर देन दैट उन्होंने इसके बारे में प्रॉपर एक पूरे के पूरी एक यहाँ पे ये वीडियो बनाई हुई है which you can see in 2 minutes कि ये इसके कौन-कौन से फायदे हैं, आप किस तरीके से इसको देख सकते हैं and how you can proceed with it. फिर आपके पास फुली ऑटोमेटिक है ये, और यहाँ पे अगर आप गौर करें तो ये अपडेटेड वर्जन है, ये नहीं होगा कि जाहिर बात है Facebook का बनाया हुआ है जैसे टेंसरफ्लो गूगल का है, so this model will be updated in in many ways. कहाँ पे इन्होंने लिखा था, अगर आप इंस्टॉल पे क्लिक करें तो आपके पास इंस्टॉलेशन का प्रोसीजर आ जाएगा। This is something related to installation. आप इसकी एपीआई भी यूज कर सकते हैं if you want to use that one, ठीक है। डायरेक्टली आप क्या करें, Prophet को इंपोर्ट करने के बाद इसको डायरेक्टली आप यूज कर सकते हैं। एंड देन आपके पास डिफरेंट किस्म के प्लॉट्स और डिफरेंट किस्म के, किस्म के आप एनालिसिस कर सकते हैं। There are many things which you can do with Prophet, ये आप चेक करें, ठीक है। और जितनी आपने प्रेडिक्शन करनी है, एक साल की, दो साल की फोरकास्ट करनी है, you can do a lot of things with this. अगर आप मल्टीप्लीकेटिव सीजनैलिटी चेक करना चाहते हैं तो you can do like this. Additive करना चाहते हैं वो भी, अनसर्टेनिटी इन ट्रेंड में चेक करना चाहते हैं वो भी। There are many things which you can see. अगर आपको लगता है कि ट्रेंड फालतू आया तो आप उसके ऊपर भी काम कर सकते हैं। फिर यही नहीं, आप मॉडल अपना सेव भी कर सकते हैं। जो कल भी क्वेश्चन आया था कि अगर हम मॉडल को सेव करते जाएं तो आगे क्या काम होगा, you can save the model, it's very easy. और Python और आर दोनों के लिए इनके कोड मौजूद हैं, एक आर के अंदर है, एक Python के अंदर है। सो यार कॉपी और पेस्ट वाला काम है, सीधी सी बात है। अगर किसी बंदे ने Forecasting करनी है for the company, you don't need to learn each and every step. सिर्फ यहाँ पे जाएं, इस मॉडल को लोड करें, यूज करें, and then you can actually make a lot of change in your company if you want to do that.
और अगर आपके पास आउटलायर्स वगैरह डिटेक्ट करने और उनके बारे में बात करनी है, so you can do it like this. आपके आउटलायर्स दूर से आपको नजर आ जाएंगे कि ये वाला आउटलायर है, जैसे हमारे पास प्रेशर के डेटा के अंदर आ रहे थे। सो, अगर इसी लाइब्रेरी के ऊपर बात की जाए, अगर फेसबुक को अच्छे खासे साल लगे हैं इसको बनाने के लिए, तो हमें सीखने के लिए कम से कम तीन से चार महीने चाहिए अगर पूरा डिटेल में इसको पढ़ना है। But if somebody of you want to work in time series, तो ये एक uh, नया ट्रेंड चला हुआ है कि आप लोगों के मॉड्यूल बने हुए इम्प्लीमेंट करना एक अच्छे तरीके से सीखते जाएं, that would be great. ये है जी डायग्नोस्टिक, इसकी क्रॉस वैलिडेशन जो बात की गई थी कि इसको कंपेयर कैसे करेंगे। डायग्नोस करना मतलब यानी कि कंपेयर करना, आप कंपेयर भी कर सकते हैं। कैसे आप कंपेयर करेंगे? बाकी सारा कुछ चलाएं और एक स्पेसिफिक पॉइंट में इसको क्रॉस वैलिडेट करना स्टार्ट कर दें कि ये वाली चीज जो है इसको आपने प्रिडिक्ट करना है, बाकियों पे ट्रेन करना है। सही है। शफलिंग और क्रॉस वैलिडेशन इसमें चल सकती है if you can make up the cut off criteria कि यहां तक आप इसको वैलिडेट करें, बाकी सभी पे ट्रेन करें। And again then you can do a lot of things. आप पूरे के पूरे सैंपल्स के ऊपर इसे रन कर सकते हैं, पूरे के पूरे डेटा के ऊपर, and you can just define कि इसमें से thirty percent, ten percent, twenty percent आपने रखना है, and then you can work on different things. फिर फिर पैरेललाइजेशन भी इस पे कर सकते हैं। पैरेललाइजिंग क्या होता है कि आप डिफरेंट प्रोसेसेस को एक ही टाइम पे चलाएं, एंड then अगर आप चेक करें कि कौन-कौन सी चीजें आप इसमें और भी देख सकते हैं। शॉक्स जो है ना, ये उनको भी डील करता है कि अचानक से जो काम हो जाए time series के अंदर उसे बोलते हैं शॉक। यानी कि शॉक क्या होता है कि एक ही लम्हे में वक्त बदल गया, जज्बात बदल गए, हालात बदल गए, याद है ना, तो वो ऊपर चला गया या नीचे आ जाए, तो उसको शॉक्स बोलते हैं। Time series के डेटा में शॉक्स आते हैं बड़े इवेंट के बेस पे, लाइक कोविड नाइनटीन का लॉकडाउन सबसे बड़ा शॉक था, ठीक है। स्टॉक मार्केट अक्सर औकात क्रैश होगी, फलां अल्लाह ना करे फलां कंट्री जो है डिफॉल्ट हो गया। वो अभी यूक्रेन रशियन की वॉर के बेस में यूक्रेन इतनी ज्यादा एक्सपोर्ट करता था सीरियल्स की, वो रुकी हुई है। रशिया ने जमीनें जला दी हैं, फिर रशिया की अपनी ऑयल की सप्लाई, बाकी चीजों की सप्लाई डिफरेंट कंट्रीज में रुकी है। तो स्टॉक मार्केट उस एक पॉइंट ऑफ व्यू के अंदर देखा जाए तो बड़ी इंपैक्टफुल हुई है वो। पाकिस्तान के अंदर आप ऑयल की प्राइसेस देख लें, आ भी गया तेल फिर भी घट नहीं हो रही हैं। So there are many things which are involved other than corruption as well. Sense checking in the trend, ये जो शॉक के साथ आप चेक करते हैं कि ट्रेंड कैसे चेंज हुआ, ये होता है शॉक को डिफाइन करना कि किस जगह पे जाके ये स्पेसिफिक चेंज आई है। जो अक्सर औकात आप क्वेश्चन करते थे ना कि कोविड नाइनटीन की डेटा को हम कैसे डील करेंगे, तो वो टर्म होती है शॉक की, कि शॉक को आप मेजर करते हैं अपने time series के अंदर। फॉर एग्जांपल एक बहुत बड़ी कंपनी चल रही है, नोकिया की बात कर लो, अच्छा स्टॉक चल रहा है, बूम कर रही है, अचानक से स्मार्टफोन का दौर आ जाता है, नोकिया बिल्कुल शॉक में गई।
ठीक है। So these kind of things happen. Toyota, नहीं टोयोटा की नहीं है, होंडा की है सिविक। कहते हैं पिछले तीन माह में उनका एक भी यूनिट नहीं बिका पाकिस्तान में। सो ये उनके लिए शौक ही है। वहाँ पीपा गड्डी वो दे रहे ने तकरीबन कोई एक करोड़ से ज्यादा की होगी प्राइस के, पचानवे लाख नब्बे लाख के करीब आई थिंक सो। सो वो उनके लिए एक छोटा सा शौक है और उनको वो शौक शौक से लगना चाहिए। मजाक बनाया हुआ है पाकिस्तान की मार्केट को उन्होंने। खैर, changes in seasonality pre and post shock, वो भी आप इसमें देख सकते हैं। लुक, ये सीजनैलिटी थी आपकी, शॉक का पीरियड आपने गुजारना, फिर बाद में कहना कि अच्छा आप कैसे इंप्रूव हो रही है वो चीजें। सो इसको शॉक एनालिसिस भी बोलते हैं if you want to do that one as well. ठीक है जी। फिर मतलब यार ये एक इतनी जबरदस्त लाइब्रेरी है कि आपको करना कुछ नहीं पड़ता, वाई और डी एस लिखना है, बाकी अल्लाह हाफिज, लाइब्रेरी खुद काम करे। हाँ अगर ट्वीक्स करने you can do that. Python में काम करना है सो ये सारा कुछ Python के लिए उन्होंने लिखा हुआ है। रीड द पेपर, जहां पे इन्होंने बाकायदा इस Prophet के एल्गोरिथम को लॉन्च किया था। अब आप पूछेंगे कि पेपर क्या हो गया, भाई जितनी बड़ी कंपनीज है ना वो पहले पेपर ही लिखती हैं ताकि रिसर्च उनके नाम पे रहे। हमने रिसर्च किया, हम पेपर लिखते हैं और ताकि लोग उसको साइट भी करें। इन्होंने भी ये पेपर forecasting एट स्केल के बारे में लिखा and then it went off as a product. ठीक है, सही हो गया, ये चेक करें। सो पूरा मॉडल का तरीका कैसे बना, कौन कौन से हमने पैरामीटर्स इसमें रखे हैं, हमारा मॉडल बाकियों से कैसे अच्छा है, ये अगर आप पेपर इसका पढ़ लेंगे तो इट्स फाइन, अगर नहीं पढ़ते तो फिर भी आपकी मर्जी है। ये बाय द वे ये प्री प्रिंट का पेपर है, अगर किसी को पता है प्री प्रिंट क्या होता है, वो ये होता है कि आप पब्लिश नहीं कर रहे, सिर्फ इस पे अपलोड कर रहे हैं कि हमने ये काम किया है। और ये 2017 से ऑनवर्ड काम हुआ है, मतलब 16 में स्टार्ट किया होगा या 15 में, 17 में पब्लिश किया and then it went off. ठीक है, ऑफ मतलब आगे मूव करना स्टार्ट हो गया। सो जी डॉक्स पे जाएंगे तो ये मैंने आपको पहले दिखा दिया। इनकी गिटहब की रेपोजिटरी पे जाना है तो ये रही इनकी गिटहब की रेपोजिटरी। और अगर आप गौर करें ना, यहाँ पे अगर कोई इशू आपको आता है, गिटहब को यूज करने का तरीका बता देता हूँ। इश्यूज पे जाएं, आप पहले बंदे नहीं होते जिसको वो मसला आया हो, इनको रीड आउट किया करें इश्यूज को। यहाँ पे आपको इश्यूज का सोल्यूशन मिल जाता है। ठीक है, मेरी आदत है मैं सबसे पहले री इंस्टॉल करता हूँ या कर्नल साहब रीस्टार्ट करता हूँ, फिर आगे जाता हूँ। तो री इंस्टॉल करने से अगर प्रॉब्लम रिजॉल्व होगी दैट्स फाइन। पिप, पिप से हो रही है प्रॉब्लम तो मैं माम्बा से करता हूँ, otherwise go towards some other things. अगर आपने नेटवर्किंग करनी है कि भाई किन लोगों ने ये फोरकास्ट का मॉडल बनाया है Prophet का, ये लोग हैं वो 143 कंट्रीब्यूटर्स, इनको फॉलो किया करो यार। ये जो लोग हैं ना, ये इनके मेन वो आप कह लें कि कंट्रीब्यूटर के अंदर है। ऑब्वियसली कुछ लोग मेन होंगे, अगर आप उनको देखें तो वो यहाँ पे वो भी होंगे, and then you can see some other people as well. फिर कमिट्स की बात करें तो यहाँ पे पता चलता होता है कि सबसे लेटेस्ट चेंज क्या आई है। जनाब 18 जून को भी यहाँ पे कुछ कमिट हुआ है। So they are continuously updating this library. सही है। स्टार्ट कब हुआ है अगर आप चेक करें तो यहाँ से ऑनवर्ड चल रहा है। And you, you can say different things, बल्कि नहीं, ये 26 जून को हुआ है, आई थिंक सो। यस, आज क्या डेट है? 20 जून है। नहीं, ये फिर 26 जून पुरानी है, ये डेट डिफरेंट दे रहा है। खैर अगर मैं कोड पे जाऊँ ना तो वहां पे अच्छी डेट मिलेगी लास्ट कमिट की। 3 वीक्स अगो, ये देखें 2 डेज अगो लास्ट कमिट हुआ है, यहाँ से आप देख सकते हैं सीधा। और मैं अक्सर औकात ना जब भी हम रेपोजिटरीज देखते हैं हम यहाँ पे चेक करते हैं कि भाई लास्ट रिलीज कब है। इसका 1.1.4 वर्जन जो है वो लास्ट 3 वीक्स पहले आया है। So it's like top notch updated model. ठीक है, मैं स्क्रीन को यहाँ पे अब स्टॉप करता हूँ, आप इसकी लाइब्रेरी को जरूर देखें। एंड ये रहा जी हमारा डेटा सेट जो मैंने चलाया था एंड इट वर्कड। कितना टाइम इसने लिया वो भी देखते हैं। बस पाँच मिनट सैंतीस सेकंड लिए और एट दी एंड इस वक्त अब वो प्रिंट नहीं कर रहा, उसे हो गया प्रिंट। अक्सर औकात ना ये कट भी कर लेता है। लें जनाब, आपके पास पूरे डेटा सेट जो 45,000 था, था उसको भी उसने प्रेडिक्ट करके लास्ट पे 2018 को आके भी अब प्रेडिक्शन दे दी। और एक चीज नोट करें, अगर मैं इसको उठा के अगर प्लॉटली मेरा साथ दे इतने बड़े डेटा सेट पे चली, यहाँ पे एंड पे देखें ना तो एरर के चांसेस बढ़ते जाते हैं जितना आप दूर हटते हैं। ये एरर है जो स्प्रेड है ना, ये एरर है। 6 माह का आपका अच्छा जा रहा है, फिर वो एरर बढ़ती जा रही है यहाँ पे। ठीक है, तो एरर इसका मतलब यह है कि आप इतना एक्यूरेटली परफॉर्म कर सकते हैं प्रेडिक्ट फोरकास्ट, अगली वाली के लिए आपको काम करना पड़ेगा। लुक, ये स्प्रेड चेक करें आप, ये जो स्प्रेड है ये स्टैंडर्ड डेविएशन है। अब आपको समझ आई कि बेसिक स्टैटिस्टिक्स हर जगह पे जरूरी है। ये मीन है सेंटर में और साइडों पे स्टैंडर्ड डेविएशन है। तो आपकी फोरकास्ट स्टार्ट स्टार्ट में अच्छी परफॉर्म होगी, जैसे आप दूर हटते जाएंगे उसकी एरर बढ़ती जाएगी। मतलब ये यहाँ पे वो कहेगा 26 टेम्परेचर है, 24 भी हो सकता है और 22 भी हो सकता है, 24 भी हो सकता है, 28 भी हो सकता है। ठीक है, दो नीचे दो ऊपर। यहाँ पे वो सेम बात करेगा कि 24 टेम्परेचर है, ये प-, 35 भी हो सकता है और 50 भी हो सकता है, समथिंग लाइक दैट। तो वो एरर के चांसेस बढ़ा देगा, राइट। ये अब ये मेरे ना सिस्टम को अभी ना घुमा रही है, प्लॉटली ऊपर से पहले ही हैवी है, ऊपर से मैंने इतने बड़े डेटा सेट पे इसे चला दिया, बट इसको मैं अब स्टॉप करता हूँ। And I hope, I am hopeful के अब आप लोग जो हैं इस मॉडल को यूटिलाइज करके अपने प्रोजेक्ट्स बनाएंगे।